हाय, क्या आपको पता है कि बाज़ार में जो mayonnaise मिलती है वो बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होती है, उसमें बहुत सारा ऑयल होता है या फिर एग का इस्तेमाल करके बनाया जाता है। बन तो बहुत ईज़िली जाती है बट वो बिल्कुल भी आपके हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है। इसलिए आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ, घर पर ही आप बना सकते हो high protein mayonnaise dip या sauce, आप जो भी बोल लो, sandwich spread भी बोल सकते हो। और इसको आप फ्रिज में बनाकर 10 से 15 दिन के लिए रख सकते हो, ये ख़राब नहीं होगा। जिस तरीके से मैंने बताया है आप इस तरीके से बनाइए तो ये आप लंबे समय तक इसको स्टोर करके रख सकते हैं। ये mayonnaise की रेसिपी ना बहुत ही इजी टू प्रिपेयर है और ये आपके लिए भी बहुत ही हेल्दी है और आपके बच्चों के लिए भी हेल्दी है। आप इसे सैंडविचेस में, रैप्स में या फिर सैलड्स में, साइड डिश में भी इंक्लूड कर सकते हैं। और इसमें कितनी calories है, न्यूट्रिशनल इन्फो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच भीगा हुआ काजू और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 50 ग्राम पनीर, फ्रेश पनीर। आप चाहें तो यहाँ पर टोफू भी ऐड कर सकते हो। फिर मैंने ऐड किया है लहसुन की कली, थोड़ा सा फ्लेवर के लिए। आप अगर नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हैं। फिर उस सफ़ेद वाला सिरका, इससे जो है ये काफ़ी मतलब 10-15 दिनों तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी hung curd, जो कि ऑप्शनल है। आप प्लेन कर्ड नॉर्मल वाली भी ऐड कर सकते हो। थोड़ी सी इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो पतली हो जाएगी, इसलिए मैंने यहाँ पे hung curd यूज़ किया था ताकि टेक्सचर जो है वो थोड़ा गाढ़ा है। फिर हम ऐड करेंगे हर्ब्स, तो आप ड्राइड हर्ब्स या फिर फ्रेश हर्ब्स ऐड कर सकते हो। मेरे पास यहाँ फ्रेश हर्ब्स में सोया लीव्स थी, सोया लीव्स थी तो मैंने ऐड करी है। आप हरी धनिया ऐड कर सकते हो या फिर ऑरिगेनो। नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा olive oil ऐड करके इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। Olive oil optional है, अगर आप चाहो तो ऐड करना, अदरवाइज स्किप कर सकते हो। तो ये बहुत ही हमारा easy to prepare high protein healthy mayonnaise बनकर तैयार है, जिसे आप अपनी वेट लॉस डाइट में भी ईजिली इंक्लूड कर सकते हो। तो I really hope आपको ये आज की रेसिपी पसंद आई होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। इसको यूज़ करके मैंने 2-3 रेसिपी अपने चैनल पे बनाकर डाली भी थी। ये एक मैंने बनाया था सैंडविच toast और एक मैंने बनाया था टिक्की, जिसके साथ मैंने इसको dip की तरह सर्व किया था। आप चाहते हो मैं और ऐसे सॉसेस डिप्स की रेसिपी शेयर करूँ तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। मैं आपको जल्द मिलती हूँ। Till then eat happy and stay happy. Bye bye, take care.